फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे peplum Blouse. इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर, 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ लाइनिंग ली है मैंने 80 सेंटीमीटर और Main Fabric मैंने यहाँ पर 80 सेंटीमीटर लिया है, जिसका अर्ज ज़्यादा था तो मैंने यहाँ पर 1 मीटर लिया है। आप अगर अर्ज कम हो तो 1.5 मीटर लीजिएगा। तो peplum Blouse की टोटल लेंथ हमें 26 इंच रखनी है। अपर पार्ट हम लेंगे 16 इंच का, उसमें हमें 1 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए, 17 इंच लेना है। शोल्डर लेना है हमें 7 इंच, तो इसे हम बोट नेक के अकॉर्डिंग बनाएंगे तो शोल्डर का हाफ लेना है। आर्मोल लेना है 6.5 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच और फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए और 1 इंच से आर्मोल की साइड गोलाई देनी है। प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे तो हम यहाँ पर 3.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। इसका जो टक्स पॉइंट है वो आएगा 10 इंच पर, तो 10 इंच पर मार्किंग करेंगे और इसमें हम फ्रंट में चेन लगाएंगे, फ्रंट से ओपन रखेंगे। तो यहाँ से हमें मार्किंग करनी है 3.75 इंच पर। 3.75 इंच पर मार्किंग करते हुए लाइन को ड्रॉ कर लेना है और प्रिंसेस कट का शेप देना है। अब देखिए जो टक्स की विड्थ है वो हम 1.5 इंच रखेंगे और लेंथ इसकी ज़्यादा है तो यहाँ से हमें 3.5 इंच पर मार्किंग करनी है। अगर आप जैसे कि 14 इंच लेंथ लेते हैं तो 2 इंच आपको लेंथ में लेना होगा। तो देखिए मार्किंग कर ली, इसे हमने कट कर लिया है और अब हम नेक की कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ से हमें मार्किंग करनी है 1.5 इंच पर, थोड़ा नीचे की साइड भी 1.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। जो नेक ले रहे हैं वो ले रहे हैं हम 7 इंच। stitching करेंगे शोल्डर को तो 6.5 इंच रह जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने 7 इंच पर मार्किंग की और इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन को ड्रॉ कर लिया है हमने और अब देखिए यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे 5 इंच पर। आर्मोल के साइड से हमें 5 इंच पर मार्किंग करनी है और यहाँ पर देखिए हमें शेप देना है इस तरीके से। इसे हम कट करेंगे।
ये देखिए इस तरह से हमें इसे कट करना है। तो कट हमने इसे कर लिया और देखिए जो नेक है, नेक की जो डिज़ाइन है वो इस तरीके से आएगी। नेट हम इसमें लगाएंगे। तो देखिए बैक पार्ट जो है इसको हम नेट Fabric पर ही कट करेंगे, ट्रांसपेरेंट बनाएंगे। तो इसको Main Fabric पर कट करने से पहले जो इसका नीचे का पार्ट है वो हम कट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम फाइव फाइव इंच पर मार्किंग कर रहे हैं। जो हमारी वेस्ट है वो है थर्टी इंच, उसका फोर्थ पार्ट लेना है सेवन इंच और हाफ इंच हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा लिया है इसको फोल्ड करने के लिए। जब हम फोल्ड करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कहाँ हमें फोल्ड किया था और इसलिए हमने इसको एक्स्ट्रा लिया था। देखिए जो पूरी टोटल लेंथ है वो ट्वेंटी सिक्स इंच थी, अपर लेंथ हमने रखी थी सिक्सटीन इंच। तो ट्वेंटी सिक्स इंच में से सिक्सटीन इंच माइनस करेंगे तो टेन इंच आएगा। टेन इंच में से हमें यहाँ पे बढ़ाकर लेना है वन पॉइंट फाइव इंच। तो मैंने यहाँ पर वन पॉइंट फाइव इंच एक्स्ट्रा लिया मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर इलेवन पॉइंट फाइव इंच पर हमें मार्किंग करते जाना है सर्कल में। ये देखिए टेन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग कर ली इस तरीके से। इलेवन पॉइंट फाइव इंच पर टेन इंच तो हमारी टोटल लेंथ थी, तो वन पॉइंट फाइव इंच हमने प्लस किया मार्जिन के लिए। तो इलेवन पॉइंट फाइव इंच पर इस तरह से मार्किंग करते हुए सर्कल को हमें डार्क कर लेना है और इसे कट करना है। तो देखिए सर्कल को हमने कट कर लिया और अपर पार्ट और बैक पार्ट को भी हमने कट कर लेना है। तो कट हमने यहाँ पर कर लिया। जो बैक नेक है वो हमारा ट्रांसपेरेंट है पूरा ही, तो इसे हमने सिर्फ नेट Fabric पर कट किया। टोटल लेंथ सेवनटीन इंच ली, शोल्डर लिया सेवन इंच, आर्महोल लिया है सिक्स पॉइंट फाइव इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लिया eight point five inch, two inch plus किया मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी ट्वेंटी एट, उसका fourth part, two inch minus two inch plus किया मार्जिन के लिए, वन इंच लिया टक्स के लिए। तो यहाँ पर हमने इसकी कटिंग कर ली है और अब हम stitching करेंगे। तो देखिए इस तरीके से Main Fabric को राइट साइड पर रखना है और इसे स्टिच करना है। तो चारों ही साइड से हम इसे स्टिच करेंगे और एक्स्ट्रा जो Fabric होगा इसका उसे हमें कट करना है। इस तरह से एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे, दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे।
दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। अब सेंटर से हम इसे कट करेंगे चैन लगाने के लिए। तो पहले हमें नेक को स्टिच करना होगा। देखिए पेपर पेस्टिंग लिया और ये जो डिज़ाइन है उसकी एज it is marking करनी है हमें। देखिए यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली, इसे हम कट करेंगे। इसे हमें Lining Fabric पर पेस्ट करना है। तो देखिए पेस्ट कर लिया, साइड से फोल्ड कर लिया है और अब नेक पर इस तरीके से रखेंगे इसे और स्टिच करेंगे नेक को। कट लगा लेना है और इसे पलट लेना है। साइड से एक स्टिच करेंगे इस पर। दूसरा जो नेक है उसे भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए नेक को स्टिच कर लिया, दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं। और अब यहाँ पर देखिए नेट Fabric लेना है, इस तरीके से रखते हुए इसे हम चारों साइड से स्टिच करेंगे। तो देखिए स्टिच कर लिया दोनों ही पार्ट को। और अब हमें नेक कट करना है। नेक कट करेंगे तो नेक की जो विड्थ है वो मैं यहाँ पे 4.5 इंच रख रही हूँ। आप 4 इंच भी इसकी नेक की विड्थ रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे 4.5 इंच लिया है। लेंथ में मैंने इसे लिया है 3.5 इंच। राउंड शेप देते हुए इसे कट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें पट्टी लगानी है, तो Lining Fabric को फोल्ड करते हुए इस तरह से पट्टी लगाएंगे हम। एक स्टिच हमें Lining Fabric के ऊपर से कर लेना है। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। और अब जो प्रिंसेस कट का पार्ट था वो हमें स्टिच करना है।
दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए नीचे के साइड से हमें इसे थोड़ा सा हल्का सा कट करना है और यहाँ पर हमें पट्टी लगानी है। तो पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। तो हमें बस इतने इतना ही स्टिच करना है। अब देखिए ये ओपन चैन लेनी है, फैंसी ओपन चैन है ये, और इसको लगाने के लिए सिंगल फुट यूज़ करना है। इस तरह से रखेंगे। जो पट्टी थी अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो जो चेन लगा रहे हैं हम उसके साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। दूसरे साइड भी इसी तरीके से चेन को स्टिच करना है। और देखिए जो पट्टी थी तो उसे यहाँ पर हमें फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। इसे हमने स्टिच कर लिया, दोनों ही जो चेन थी वो दोनों साइड से स्टिच कर ली। एक्स्ट्रा चेन कट कर लेना है। यहाँ पर हमने Lining Fabric के क्रॉस में पट्टी कट की है नेक पर लगाने के लिए, तो इस तरीके से स्टिच करना है। पूरे ही नेक पर कट लगाना है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। एक्स्ट्रा जो पट्टी है उसे हम थोड़ा सा कट करेंगे और अंदर की साइड फोल्ड करते हुए पट्टी को स्टिच करना है। दूसरे साइड भी इसी तरीके से पट्टी को स्टिच करेंगे। तो देखिए नेक को स्टिच कर लिया। हाफ इंच हमें आर्मोल की साइड पर गोलाई देनी है, जो कि हम प्रिंसेस कट में बाद में ही कट करते हैं। तो फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। बैक पार्ट का नेक की विड्थ हम 4.5 इंच ले रहे हैं। नेक की लेंथ हम यहाँ पर 3 इंच लेंगे। राउंड शेप ड्रॉ करते हुए इसे कट करना है। फ्रंट नेक पर हमने पट्टी लगाई थी, वे सेम वैसे ही हम यहाँ पर भी लगाएंगे। नेक को हमने कंप्लीट कर लिया। बैक टक्स लगाएंगे। बैक टक्स की जो लेंथ है वो मैं 5 इंच रखूँगी, क्योंकि जो हमारा blouse है उसकी लेंथ ज़्यादा है, तो इसलिए हमें यहाँ पे टक्स की जो लेंथ है वो 5 इंच रखनी है। और नीचे की साइड पट्टी लगाएंगे जैसे कि हमने फ्रंट में लगाई थी। तो पट्टी लगाकर कंप्लीट कर लिया इसे। और अब हम शोल्डर को स्टिच करेंगे। तो देखिए दोनों ही शोल्डर हमने स्टिच कर लिए हैं। और अब ये हमने Lining Fabric की क्रॉस में पट्टी कट की है आर्म होल पर लगाने के लिए। तो डबल करते हुए हमें इसे स्टिच कर लेना है।
तो देखिए यहाँ पर आर्मोल पर हमें कट लगा लेना है और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। दूसरा आर्म होल भी इसी तरीके से फिनिशिंग के साथ देखिए हमने स्टिच कर लिया है। और अब यहाँ पर हम फिटिंग लगाएंगे। तो फिटिंग लगाने से पहले हमारा ये जो नीचे का सर्कल है उसे हम सेंटर से कट करेंगे और यहाँ पर इसको दो बार फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो देखिए जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था वो हमने इसको इस तरह से फोल्ड करने के लिए ही लिया था। तो दोनों ही साइड से इस तरीके से हमें दो बार फोल्ड कर लेना है। तो फोल्ड हमने कर लिया है और अब नीचे के साइड से हमें दो बार फोल्ड करना है और स्टिच करना है। तो हमने इसे स्टिच कर लिया। यहाँ पर हम फिटिंग लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से स्ट्रेट में हमने फिटिंग लगाई है। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है साइड का उसे हमें कट करना है। दूसरे साइड से भी इसी तरीके से स्टिच करना है। और अब यहाँ पे हमें blouse को उल्टा कर लेना है। साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। अब हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है। तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। फोर्थ पार्ट है हमारा 8.5 इंच और यहाँ पर हमें वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हम यहाँ पे फिटिंग लगाएंगे। अब देखिए जो हमारा सर्कल था उसे हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से नीचे के साइड रखते हुए इसे स्टिच कर लेना है। ये देखिए अंदर के साइड दबाते जाएंगे और स्टिच करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स हमारा ये transparent peplum blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.